Hello viewers, आज हम आपको सिखाएंगे अपने YouTube वीडियो में सब्टाइटल केसे डाले जाते हैं आप अपना चैनल कोलें यहाँ पे अपने वीडियो आपने सेलेक्ट की है जो वीडियो आप अपलोड करना चाहते हैं यहाँ पे आप टाइटल और डिस्क्रिप्शन के बाद तंबनेल प्रोवाइड करके आपने नेक्स क्लिक करना है यहाँ पे एड़ सब्टाइटल एड़ वाले बटन पे आपने क्लिक करना है सब्टाइटल के लिए यह क्लिक कर लिया मैंने यहां पर अगर आपके पास सब्टाइटल का फाइल पहले से बना हुआ है तो वो आपने upload करना है और अगर आप चाहते हैं कि आप manually type करना चाहते हैं तो आप manually भी कर सकते हैं इसके लिए आपको manually type पर क्लिक करना है यह एक tab मेरे साथ open हो गया मैं आपको समझा रहा हूं कि कैसे आपने अपना सबटाइटल एंगलिघ में कैसे प्रौवाइड करना है जबकि आपकी वीडियो उर्दू में है यहां पे प्ले का बटन है यह बटन आप क्लिक करें आपको आवाज आएगी वो आवाज आपने यहाँ पे convert करना है English में अगर आपकी English टीक है मतलब आपको grammar और tenses का फरक मालूम हो तो आप खुद भी type कर सकते हैं और अगर आपकी grammar और tenses का मसला है तो आप इसके लिए Google translator का मदद ले सकते हैं मैंने आपके लिए Google translator में पहले से ही ये लिका हुआ है ये फाइल मैंने बनाई हुए है Google translator में अब मैं इस तरह करूँगा कि यहाँ से play button क्लिक करके मैं audio सुनूँगा और वही audio मैं यहाँ पे manually भी कर सकता हूँ लेकिन वो ज्यादा time लेगा तो इस वज़ा से मैंने पहले से Google translator में बनाई हुए है वहीं से मैं copy करके यहाँ पे paste करता जाऊँगा आपको मैं अभी practically सिका रहा हूँ Hello viewers आज हम आपको सिकाएंगे किसी भी video का format change करने का तरीका ये मैंने यहाँ पे stop कर लिया ये वाला जो portion है यहाँ पे आपको क्लिक करके ये drag करके यहीं तक लाना है जहाँ पे आपने ये stop किया हुआ है और अब मैं वापस Google translator में जाके यहाँ से today we will teach you how to change the format of any video ये मैं copy करके यहाँ पे paste कर देता हूँ ये हो गया अब मैं next के लिए यहाँ पे ये plus बटन है इसको मैं click करूंगा तो video दुबारा यहीं से start होगी इसके लिए मुझे दुबारा से यहाँ play का बटन click करना है audio सुननी है दुबारा Google translator में जाना है वहाँ से copy करके paste करना है और वो भी बहुत असान और within 4-5 minutes में ये मैंने stop कर लिया यहाँ पे click करके drag करके यहाँ तक ले आए Google translator में जाए and that too very easy in 4-5 minutes ये वाला copy करके यहाँ पे paste करते जाए जैसे ही मैं plus का sign करूंगा वीडियो उससे आगे start होगी अभी मैं अपना वीडियो मुकमल करके आपको बता रहा हूँ आप भी सुन लें और देख लें समझ लें और सीख लें कि कैसे subtitles add होते हैं इसके लिए आपको चाहिए होगा VLC player वही procedure है दुबारा से drag करना है Google translator में जाना है for this we need VLC player right click copy subtitle paste plus sign आप अपना VLC player open करें drag Google translator run your VLC player copy subtitle paste plus sign media के टेब में नीचे आएं और यहाँ पर होगा convert slash save वही procedure आपने फालो करना है बहुत ही इजी और आसान तरीका है और बहुत जिल्दी हो जाता है open your convert save under media copy करके paste plus sign यह आप क्लिक करें यहाँ पर फाइल के मेन्यू में यह एड का बटन आपको दिकाई दे रहा है वही procedure दुबारा फालो करें यहाँ पर आपने अपना फाइल सेलेक्ट करना है नहायत ही आसान तरीका है इससे easy बिलकुल नहीं हो सकता यह मैं अपना फाइल सेलेक्ट कर रहा हूँ प्लस साइन आप बिलकुल नहीं बूलियेगा अगर आपने प्लस साइन दबाना बूल गए हो आप तो आपकी वीडियो में सब्टाइटल उसी जगह से स्टार्ट होगा जहां से आपने चोड़ा हुआ है तो प्लस साइन बूल ज़रूरी है टेस्ट वीडियो है और यह इसका फॉर्मेट आपको मैं दिखाता हूँ टेस्ट वीडियो है और यह इसका फॉर्मेट आपको मैं दिखाता हूँ इसका फॉर्मेट है एम के वी फाइल यह यहां तक हो गया प्लस साइन यहीं से दुबारा स्टार्ट होगा इसको मैं चेंज करना चाहता हूँ MP4 पे यह मैंने सेलेक्ट कर दिया अब आप यहां पर आएं कन्वर्ट में इसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप यहां पर सब्टाइटल्स भी यूज कर सकते हैं अगर आपने सब्टाइटल्स का फाइल पहले से बना रहा है तो जिस्ट आपने यह वाला चेक बॉक्स चेक करना है सबटाइटल्स अगर आपने फा好好 बनाया हुआ है तो आप विल्सी में भी सबटाइटल्स दे सकते हैं अगर आपने सबटाइटल्स का फा Players पहले से बना रुछ आपने यह वाला चेक बॉक्स चेक करना है और ब्राउस करके आप वह वाला फाइल सेलेक्ट कर लेना है जो आप सब्टाइटल के लिए यूज़ कर रहे हैं इसके लावा आप इसमें ये भी कर सकते हैं यहां पे मैं कुछ भी नहीं देना चाहरा है तो जिस्ट मैं इसको ब्लैंक ही चोड़के प्लस साइंड दबाता हूँ तो यह ब्लैंक होके नेक्स से चला जाएगा जहां से मैं सब्टाइटल देना चाहरा है अभी मैं सिर्फ कनवर्ट के लिए यूज कर रहा हूँ तो मैं यह अंचेक करके यह कनवर्ट का बटन आपको दिकाई दे रहा है इस पे आप क्लिक कर दें तो आप इसको ब्लैंक भी चोड़ सकते हैं जहां पर आप सब्टाइटल नहीं देना चाहते हैं वो जगह आप ब्लैंक चोड़ दें यहां पर आप यह सेटिंग्स का बटन है एडिट लेगे यहां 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 कर दो शीजड़ दें लेगे इसको आप सेलेक्ट करके यहां से MP4 आल्रेडी सेलेक्ट है निए MP4 आप klikk करणें, इसके लेभ आप यह F-L-V, V-V, EMPIG यह MP4 आप क्लिक कर दें इसके लब आप यह FLV, WAV, MPIG AV, RAW, MPIG, ONE, MKV, किसी भी फाइल में आप फॉर्मेट में चेंज कर सकते में अपने वीडियो को, मैं अपना वीडियो MP4 में चेंज करना चारां अपना वीडियो MP4 में चेंज करना चारा हूँ तो यह मैंने MP4 सेलेक्ट कर लिया और यहां पर सेव का बटन में चेंज करना चारा हूँ तो यह मैंने MP4 सेलेक्ट कर लिया और यहां पर सेव का बटन मैंने क्लिक किया Google में बहुत ही आसान है उर्दू से इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए और इसके लिए आपको उर्दू में लिखना भी नहीं पड़ेगा Google वालो ने एक नया फीचर इंट्रोड्यूस किया है इसमें आप उर्दू के अलफाज English Alphabets के साथ ही दे सकते हैं जिसे वो डिरेक्ली English में Convert कर देगा For example, मैं आपको एक सेंटेंस बता रहा हूँ कि मैं इसको इस सेंटेंस को मैं English में Convert करना चाह रहा हूँ कि आज हम आपको सिखाएंगे इसके लिए आप simply English उर्दू के Alphabets आप English ही में लिखें ये देखें आज यहां से सेलेक्ट हो गया आज हम, हम आप को सिखाएंगे के कैसे आप अपने और अगर आप कोई word English में देना चाहते हैं तो आप simply यहां पर English क्लिक करें और अब मैं देना चाहूँ तो चैनल, English ही में मैं चैनल देना चाहता हूँ पिर स्पेस दे कर दुबारा आप अर्दू में आ जाएंगे आज हम आपको सिखाएंगे के कैसे अपने आप अपने चैनल में सब्टाइटल अभी पिर मैं English में देना चाहरा हूँ सब्टाइटल स्पेस डाल यह देखें डाल सकते हैं इस से असान तो मेरा ख्याल में नहीं हो सकता है यह देखें इन्होंने डारेक्ली कनवर्ट कर दिया है तोड़े वी विल शो यू आपको एड़ सब्टाइटल्स तो यूवर चैनल बहुत ही इजी है इसके लिए आपको उड़ ओर्दू में लिकना भी जरूरी नहीं है आप डिरेक्ली उर्दू के उलफाज इंग्लिश में लिख सकते हैं और अगर आपकी वीडियो इंग्लिश में है तो आप इंग्लिश से किसी भी लेंग्विज में चैन्ज कर सकते हैं पर आप English select कर ले और यहां पर कोई भी language आप बहुत ही मतलब सारे दुनिया के सारे languages इसमें almost सारे languages इन्होंने एड किये हुए हैं तो आप directly कर सकते हैं इसके बाद आप next क्लिक करें उसके बाद next और simply publish ये publish का button क्लिक करके आपका वीडियो upload हो जाएगा with English subtitles ये ताव subtitles एड करने का तरीका बहुत ही आसान और simple और इससे simple I don't think so कि इससे simple हो सकता है Thank you for watching